अंग्रेजी के वो शब्द जो अक्सर अंग्रेजी बोलने में प्रयोग किए जाते हैं, तो चलिए समझते हैं इन सभी शब्दों का कैसे प्रयोग किया जाता है। In what way, in what way का मतलब हो जाएगा किस तरह से। जब भी हम बोलते हैं किस तरह से तो प्रयोग करेंगे इन व्हाट वे। जैसे in what way helping verb, subject, main verb, object और क्वेश्चन मार्क होगा। एग्जाम्पल है रवि किस तरह से अंग्रेजी बोलता है, किस तरह से, तो किस तरह से के लिए लगेगा इन व्हाट वे। जैसे in what way does Ravi speak English, Ravi किस तरह से अंग्रेजी बोलता है, किस तरह से वो यह काम करता है। In what way does he do this work. यहाँ पर समझ सकते हैं in what way W S form का एक, अ, वर्ड है जो इसे आप प्रयोग करते हैं, इसके साथ कुछ और वर्ड जोड़कर जो एक नया मीनिंग निकालता है। तुम यह किस तरह से कर लेते हो, in what way do you do it. In what way तुम, इन व्हाट वे मतलब किस तरह से, डू यू डू इट तुम यह कर लेते हो। तो इससे वाक्य हम बना सकते हैं। अगला है बाय के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म, जिसका मतलब होगा करके। कोई काम करके पैसे कमाना, कोई काम करके अपना जीवन व्यतीत करना, उसे आप बाय के साथ बताते हैं। जैसे कि subject verb object plus by के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म। वो चाय बेचकर अपना घर चलाते हैं, ही रन्स हिज हाउस, वो अपना घर चलाते हैं बाय सेलिंग टी, चाय बेचकर। वो नौकरी करके पैसे कमाता है, he gets money by doing a job. He gets money, वो पैसे कमाता है बाय डूइंग अ जॉब, पैसे, अ, जॉब करके, नौकरी करके। रवि पढ़ा के पैसे कमा रहे हैं, Ravi is making money by teaching. By teaching मतलब पढ़ा के, अ, सिखा के, ऐसे समझ सकते हैं। व्हाट व्हेन, व्हाट व्हेन का मतलब होगा तो क्या या तब क्या। जैसे हम बोलते हैं what when, helping verb, subject, main verb, object और क्वेश्चन मार्क। एग्जाम्पल है तब क्या तुम चाहते हो, तो what then do you want. तब क्या तुम चाहते हो, what then do you want. अब यहाँ पर देखिए व्हाट देन लिखा हुआ है, यहाँ पर तब तुम क्या चाहते हो, तो यहाँ पर तब के लिए क्या लगा देंगे, व्हेन का मतलब हो जाएगा कब और देन का मतलब हो जाएगा तब। तब तुम क्या चाहते हो, तब तुम क्या क-, खाना चाहोगे, तो what then would you like to eat, तब तुम क्या खाना चाहोगे, तो what then would you like to eat. Ravi तब क्या खरीदेगा, what then will Ravi buy, what then will Ravi buy, तब क्या रवि खरीदेगा।
आगे है टुवर्ड्स हुम, इसका मतलब हो जाएगा किसकी तरफ, किसकी तरफ मतलब टुवर्ड्स हुम। जैसे towards whom help you up subject main verb object और क्वेश्चन मार्क होगा। वो किसकी तरफ काम करता है, towards whom does he work, towards whom does he work, वो किसकी तरफ काम करता है। वो किसकी तरफ रहना चाहता है, towards whom does he want to live, towards whom does he want to live, वो किसकी तरफ रहना चाहता है। तुम किसकी तरफ देख रहे हो, towards whom are you looking, towards whom are you looking, तुम किसकी तरफ देख रहे हो, किसकी तरफ मतलब towards whom. Why so, why so का मतलब हो जाएगा ऐसा क्यों, ऐसा क्यों मतलब why so. Why so help you up subject main verb object और क्वेश्चन मार्क लगाएँगे। एग्जाम्पल है, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, why so are you doing, why so are you doing, या फिर why are you doing so. So को हम सेंटेंस के लास्ट में भी लगा सकते हैं। ऐसा करने वो क्यों, ऐसा क्यों वो करने की कोशिश कर रहा है, why so is he trying to do. इस सो को हम सेंटेंस के लास्ट में ही लगाएँ तो अधिक बेहतर होगा कि why is he trying to do so. Rohit ऐसा क्यों बोल रहे हैं, why so is Rohit speaking, why so is Rohit speaking, Rohit ऐसा क्यों बोल रहे हैं। डू, डू का मतलब हो जाएगा तो है, कोई काम करता तो है, और ये सेंटेंस बनेगा इंफेटिक सेंटेंस। वे लोग अंग्रेजी सीखते तो हैं, जैसे बोलते वे लोग अंग्रेजी सीखते तो हैं, they do learn English. Ramesh उससे बात करता तो है, Ramesh does talk to him. हम लोग समय पर खाना खाते तो हैं, we do eat food on time, we do eat food on time, हम लोग समय पर खाना खाते तो हैं, मतलब डू या फिर डज, ये दोनों हम लगाएँगे सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, और इसके बाद जो वर्ब आएगा वो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आएगा, जैसा कि आप यहाँ पर लर्न, टॉक, ईट ये सभी देख पा रहे हैं। मे हैव, मे हैव का मतलब होगा कोई काम कर चुका होगा, जैसे subject may have V3 plus object. Aman car खरीद चुका होगा, Aman may have bought a car. Priya खाना पका चुकी होगी, Priya may have cooked food. Ravi बाजार जा चुका होगा, Ravi may have gone to market. यहाँ पर मे हैव के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म लगेगा। यहाँ पर आप बता रहे हैं कि कोई काम कर चुका होगा, लेकिन यहाँ पर छिपा हुआ है संभावना। जब भी आप बताते हैं संभावना तो उसमें आप प्रयोग करेंगे मे हैव और उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म। जैसे कोई काम कर चुका होगा तो यहाँ पर संभावना बताने प्रेजेंट टाइम में कि वो ये काम कर चुका होगा, तो कोई काम कर चुका होगा संभावना है तो मे हैव प्रयोग कर सकते हैं।
Have been to, have been to का मतलब हो जाएगा कभी गए हो, कोई काम कभी किए हो। जैसे कि सबसे पहले लग जाएगा हैव, इसके बाद हम लगाते हैं सब्जेक्ट जो कि लगभग सेंटेंस में यू आता है। Ever been to plus object और लास्ट में क्वेश्चन मार्क होगा। एग्जाम्पल आपके सामने है, क्या तुम कभी ताजमहल गए हो? तो have you ever been to the Taj Mahal. क्या तुम कभी लाल किला गए हो? Have you ever been to the Red Fort. इस बार से क्या तुम कभी उसके घर गए हो? Have you ever been to his house. यहाँ पर जब भी हम बताते हैं कि कोई काम कभी किए हो या देखने गए हो, ऐसे बोलते हैं, तो वहां पर हम ऐसे सेंटेंस का प्रयोग करते हैं। अफेक्ट या फिर इफेक्ट, ये दोनों लगभग एक ही तरह होता है और ये काफी कंफ्यूज करता है। इसका मतलब होता है प्रभाव या असर। इसे अफेक्ट है इसका मतलब होता है प्रभाव, और इफेक्ट है इसका भी मतलब होता है प्रभाव। इससे यह दवाई मुझ पर असर नहीं करता है, this medicine doesn't affect on me. अब इसी प्रकार से है, इसका प्रभाव बहुत खतरनाक है, its effect is so dangerous. Its effect is so dangerous, इसका प्रभाव बहुत खतरनाक है। एक जगह जो इफेक्ट लिखा हुआ है, ये इफेक्ट तो यहाँ पर एक नाउन है, और ये अफेक्ट जो लिखा हुआ ये वर्ब है। अब ये वर्ब क्यों है? यहाँ पर देखिए डजंट लिखा हुआ है जो कि एक हेल्पिंग वर्ब है। हेल्पिंग वर्ब को नीड है एक मेन वर्ब के, जो कि अफेक्ट लिखा हुआ है। मतलब अफेक्ट जिसमें जो ए से शुरू हुआ है ये होता है वर्ब, और जो ई से शुरू होता है वो होता है नाउन। तो इसे हम इसे समझ लेंगे और दोनों का मीनिंग लगभग एक ही तरह होता है। इन स्पाइट ऑफ या फिर डिस्पाइट, ये दोनों का मतलब होता है के बावजूद भी। जैसे कि सेंटेंस होता है कड़ी मेहनत करने के बावजूद भी वो पास नहीं कर पाया। In spite of working hard, कड़ी मेहनत करने के बावजूद भी ही कुडंट पास, वो पास नहीं कर पाया। बुखार होने के बावजूद भी वो ऑफिस गया। Despite having fever he went to office. Despite having fever he went to office. बुखार होने के बावजूद भी वो ऑफिस गया। बहुत सारा काम करने के बावजूद भी मैंने उसका इंतजार किया। In spite of working many works I waited for him. I waited for him, मैंने उसका इंतजार किया। In spite of working many, in spite of, in spite of doing many works, इस प्रकार से हो जाएगा। In spite of doing many works, बहुत सारा काम करने के बावजूद भी आई वेटेड फॉर हिम, मैंने उसका इंतजार किया। बिसाइड या फिर बिसाइड्स, ये दोनों का मतलब होता है के अलावा या बगल में। चलिए एग्जांपल से समझते हैं। सब्जेक्ट वर्ब बिसाइड या बिसाइड्स लगाएंगे, इसके बाद कोई भी ऑब्जेक्ट देंगे। अंग्रेजी के अलावा तुम क्या-क्या जानते हो?
What all do you know beside English. Beside English का मतलब हो गया अंग्रेजी के अलावा। जब भी हम अलावा यूज करेंगे उसमें हम प्रयोग करेंगे बिसाइड। रमेश इस काम के अलावे सब कर सकता है, तो Ramesh can do all, Ramesh सब कर सकता है बिसाइड दिस वर्क, इस काम के अलावे। तो बिसाइड का मतलब हो जाएगा के अलावा या अलावे। रमेश मेरे बगल में है, Ramesh is besides me. Besides me मतलब हो जाएगा मेरे बगल में है। तो इससे हम सेंटेंसेस बना सकते हैं कई सारे। हैड टू बी इसका मतलब हो जाएगा किया जाना था, जैसे कि सड़कें बनाया जाना था, the roads had to be built. पत्र लिखा जाना था, द लेटर या the letter had to be written. Ravi को बुलाया जाना था, Ravi had to be called. जब कोई काम किया जाना था उसमें हम यूज करेंगे सबसे पहले ऑब्जेक्ट, जिस जो काम किया जाएगा, इसके बाद had to be plus verb का third form. Used to be इसका मतलब हो जाएगा हुआ करता था, जैसे कि आकाश एक शिक्षक हुआ करता था, Akash used to be a teacher. Ramesh एक डॉक्टर हुआ करता था, Ramesh used to be a doctor. तुम ईमानदार आदमी हुआ करता था, you used to be an honest man. यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि कोई चीज हुआ करता था, वहां पर आप बोल सकते हैं यूज्ड टू बी, और जो चीज से हुआ करता था उसे हम उसका नाम दे देंगे, जैसे कि a teacher, a doctor, an honest man, ऐसे लिखा हुआ है। having + v3 जिसका मतलब होगा कोई काम करके या कोई काम करने पर, जैसे कि वो खाना खाकर बाजार गया, he went to market having eaten. अब यहाँ पर हैविंग ईटन मतलब खाकर, यहाँ पर क्या खाकर तो फूड खाकर, तो यहाँ पर बोल सकते हैं he went to market having eaten food. पेड़ काटकर वो घर चला गया, having cut the tree he went to house. अब यहाँ पर समझ सकते हैं कि पहले हम सेंटेंस भी लगा सकते हैं, इसके बाद हैविंग का प्रयोग करेंगे, और पहले हम हैविंग भी लगा सकते हैं, इसके बाद हम सेंटेंस का प्रयोग करेंगे। दोनों लगभग एक ही हैं, लेकिन सिर्फ अंतर ये है कि पहले अगर हैविंग यूज करते हैं इसके बाद हमको एक कॉमा का आवश्यकता पड़ता है, और बाद में अगर हम हैविंग का प्रयोग करते हैं सेंटेंस के लास्ट में तो हमें कोई कॉमा की आवश्यकता नहीं है। रमेश अपना काम पूरा करके सो गया, रमेश स्लेप्ट, रमेश सो गया, having finished the his work, having finished his work, अपना काम पूरा करके। So guys, thanks for watching, that's all for today.